हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। आज मैं बनाने जा रही हूँ VegetableSoup और ये बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होने वाली है क्योंकि विटामिन और मिनरल से भरपूर ये VegetableSoup बनने वाला है। वीडियो को पूरा वॉच करें और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो सबसे पहले हमें लेना है हरी भरी सब्जियाँ और हरी भरी सब्जियाँ मार्केट में भरा पड़ा हुआ है। तो सबसे पहले मैंने ले लिया है बीन्स और हरी मिर्च लिया है, ब्रोकली लिया है, पत्ता गोभी लिया है और यहाँ पर लिया है अदरक लिया है, शिमला मिर्च लिया है और यहाँ पर लिया है गाजर। सब्जियाँ आप अपने मनपसंद की ले सकते हैं। इसे सारे सब्जियों को बारीक कट कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है। आप अपने अनुसार सब्जियाँ ले सकते हैं। और यहाँ पर कुछ मैंने स्वीट कॉर्न लिए हैं और ये देखिए धनिया पत्ता ले लिया है। और ये जो सब्जियाँ देख रहे हैं इनके डंठल मैंने अलग कर लिए थे और इनको मैंने अच्छे से धो लिया है, इनको भी अलग कट कर लेंगे। तो सारी सब्जियों के डंठल को मैंने अलग कट कर लिया है। इनसे हम बनाएँगे वेजिटेबल स्टॉक। तो चलिए वेजिटेबल स्टॉक बनाते हैं। और इस तरह से बारीक कट कर लिया है, बहुत ज़्यादा नहीं किया है। इसके लिए लेंगे हम कढ़ाई। कढ़ाई गर्म होने पर ऑलिव ऑयल डालना है। थोड़ा सा ऑलिव ऑयल डाल देंगे। तो मैंने सरसों का तेल यूज़ किया है क्योंकि ऑलिव ऑयल नहीं था। इसके बाद सब्जियों के जो डंठल हैं उनको मैंने बारीक कट कर लिया था, उनको डाल देंगे। एक दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। और ये इसे बनाने में बहुत टाइम नहीं लगता है और आप इसे इस स्टॉक के भी रख सकते हो एक दो हफ्ते के लिए। आप जब चाहे soop बनाएं इसको डाल के। एक मिनट हो चुके हैं। इसके बाद मैं यहाँ पर डाल दूँगी पानी। इसमें मैं डाल रही हूँ डेढ़ लीटर पानी। इसमें डालना है तेज़पत्ता और काली मिर्च, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। कवर कर देना है। तो यहाँ पर मैं लिड लगा दूँगी। इसके बाद दस से पंद्रह मिनट के लिए आप इसे हाई फ्लेम पर पका लीजिए। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं, वेजिटेबल स्टॉक बनके तैयार हो चुका है। और एक दो मिनट के लिए पका लेना है मीडियम आंच पे। तो एक मिनट हो चुके हैं। इसके बाद यहाँ पर लेना है छलनी और इसे छान लेना है। इसकी जो डंठल वगैरह हैं उनको मैं अलग कर लूँगी और इसका जो पानी है उसे हम साइड कर देंगे। इसके बाद लेना है कढ़ाई और कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा तेल डाला है। आप चाहे बटर का भी यूज़ कर सकते हो या ऑलिव ऑयल का, जो भी आपके पास अवेलेबल है। इसके बाद डालना है बहुत सारे अदरक। अदरक को थोड़ा सा फ्राई कर लेना है। हरी मिर्च डाला है दो, दो तीन। आप अगर लहसुन खाते हो तो ये इस टाइम पर डाल दीजिए तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। थोड़ा सा फ्राई करने के बाद यहाँ पर डाल देना है सब्जियाँ जो हमने बारीक कट कर लिया था। बीन्स को डाल दिया है, गाजर डाल दिया है, पत्ता गोभी डाला है, ब्रोकली और शिमला मिर्च भी डाल दिया है। सभी को मिक्स कर लेंगे एक साथ और हाई आंच पे फ्राई कर लेंगे। सब्जियों को सॉफ्ट नहीं करना है, थोड़ा सा फ्राई करना है। लगातार चलाते हुए फ्राई कर लेना है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। इसके बाद मैं यहाँ पर डाली हूँ स्वीट कॉर्न्स और स्वाद अनुसार नमक। तो डेढ़ चम्मच मैंने नमक डाला है और इसके बाद मैंने डाला है काली मिर्च का पाउडर। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें डालना है बटर। बटर से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ हमारा तैयार किया हुआ वेजिटेबल स्टॉक। स्टॉक डालने के बाद मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद एक उबाल आने देंगे। एक उबाल जब आ जाए तब इसमें डालना है कॉर्न स्टार्च। कॉर्न स्टार्च डालने से बहुत ही अच्छा गाढ़ापन आएगा हमारे जो soop है। इसमें थोड़ा सा पानी डाल के मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसके बाद थोड़ा थोड़ा करके soop के अंदर डालना है, नहीं तो ये गुठलियाँ पड़ जाती हैं। थोड़ा थोड़ा करके डालते हुए मिक्स कर लेना है। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि soop ठंडा होने के बाद थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाता है। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, सभी को पसंद आएगी। फ्रेंड्स, अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। गैस का फ्लेम मैंने लो कर दिया है। इसके बाद डाल देना है धनिया पत्ता और इसे और ज़्यादा कलरफुल बनाने के लिए मैं इसमें डालूँगी सोया सॉस। सोया सॉस से बहुत ही अच्छा कलर आएगा। इसे मिक्स कर लेना है और एक मिनट के लिए पका लेना है। बहुत ही टेस्टी HEALTHY VEGETABLE SOUP बनके तैयार हो चुका है। गैस को बंद कर दिया है। VegetableSoup बनके तैयार हो चुका है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।